आज की वर्शिवल कक्षा में आप सभी का हार्दिक स्वाजत है आज की विशय में आज का हमारे विशय है एक बहुत ही प्रेयरब कहानी जिसका नाम है बैल की विक्री चात्रो कहानी के बारे में जानने से पहले सबसे पहले हमें यह जानना अवश्यक है कि इस कहानी को लिखा किसमे है इसके लेखक कौन है हमीशा छात्रो कोई भी बात पढ़ने से पहले सबसे पहले हमें सीष्ट रखने उनकी लेखक का नाम अवश्य ध्यार में लाना चाहिए और जैसे ही लेखक का नाम पता चलता है लेखक के बारे में हमें प्रारंबिक जानकरी पता करके फिर पात को पढ़ना शुरू करना चा यह कहानी ग्रामिर जीवन पर प्रभाव डालने वाली बहुत ही बढ़िया कहानी है और यहां पुरानी परवेश को बताने में काफी सफल रही है साहेतिकार श्रीयारामशरण गुप्त जी का जीवन परिचय आप लोग देख लें और चाहें तो नोट कर लें चात्रो सियारामशरण गुप्त जी जो है बैदाश्टिय कभी मैसली गुप्त के छोटे भाई थे इनका जन्म 1895 में हुआ था और मिधन 1963 में या बहुत ही बिनम्र और बहुत अच्छे कभी और बहुत अच्छे सहायतिकार रहे इन्होंने काब्र के सारसार कहामी उपन्यास भी बहुत अच्छे लेखे और इनके जीवन में बीमारी और इनकी पत्नी का आसमायक निधन और आसपास के इनके जो खास आत्मी जनों के आ जिस प्रकार से प्र Κांद कई में ग्रामन परिवेश को सुब्ट से अपनी कहानी उपन्यासों में उसी प्रकार से साहतिक आजि श्er tsask childrenود का मैं अपनी कहानियों में उपन्यासों में और कंवblade ग्रामन जीवन को बहत अच्छी तरह से बताया है इनका जीवन परिचाय आप लोग चाहें तो नोट कर लेगो। इनके कावि का विकास सदस्वती पत्रिका से इन्होंने स्टार्ट किया, शुरुआत हुई इनकी राष्ट कभी मैथ्ली शनगुप्त का और गानी दर्शन का इनकी जीवन पर बुखुत अधिक प्रभाव रहा जो इनके सहयत्य में परिलक्षित होता है। इसके अप्रित इन्होंने नाटक भी लिखे और कहानियों का भी सजल किया। सिया राम सरण जी की प्रमुक रचनाय काभी में आत्रा, विशार, मोरे विजय, अनाथ आगी, नाटक, पुन्यपर्व, उपन्यास, अन्ति माकांग्षा, नारी और गोज, निवन्य संग्रय, जूट सच, कहानी संग्रय, मानुशी। चात्रों चाहें तो आप इसको नूट कर सकते हैं, और रास्लाम वाले चात्र जगर पे बैठ जाएं, काफी दर उदर भूम रहे हैं, रास्लाम वाले चात्र. चात्रों, आज की कहानी का सीर्षक है बैल की विक्री। आप लोगोंने सीर्षक्तव आपको याद भूगया होगा और शायद आपने क्लास में इसका अध्यन भी किया होगा। आज हम संचेव में आपको सबसे पहले कहानी को बताएंगे। तो कहानी को सुनने से पहले चात्रों सबसे पहले कहानी के प्रमुख पात्रों के बारे में जानना आपका बहुत आवश्यक है। आप चाहें तो नोट कर लें। इस कहानी के प्रमुख पात्र है मोहन जो की एक रिण वर्ष्ट सीमान्त किसाम है। शिभू मोहन का बेटा है। शेट जो आपको साथ महाजन है। गाउं में आप लोगोंने सुना होगा चात्रों आजकल तो जमान से बदल गया है। लेकिन गाउं में महाजन जो रहती थी शेट जिनने कहा जाता था वह किसानों को कर्ज दिया करते थे। और अपसर होता हिया था कि अगर एक बार किसी किसान ने कर्ज ले लिया तो समझ दीजिए पूरा जीवन तक वह कर्ज को चुका नहीं पाता था। कुछ इस तरह से वह लोग ब्याज लगा देती थे कि व्यक्ति पूरे जीवन भर उस रण के बोश के तले दफकर अपनी जिन्दिगी बिताता था। खास तोर से गरीब किसान और रामधन जो इसमें पात्र है वह सेट जो आला पसात का नौकर है। कहानी के पात्रों के बारी में आप लोगों को जानकरी देने के बाद चाहें तो आप इस पात्रों को नोट कर लें और कहानी को भी आप पात्रों सब्सक्री खोल के देख सकते हैं। बैरी की विक्री जो है सिया रामधन गुप्त द्वारा लिखी हुई बहुत ही सुन्दर ग्रामिल परवेश को परिभाशे करती हुई कहानी है। इसमें इक रिण गर्ष्ट किसान के बारी में बहुत अच्छे से बढ़न किया गया है। मोहन इसको संचेव में मैं आपको बताती हूँ। चात्रों सबसे पहले कहानी को आप लोग संचेव में सुन ले। हो सकता है पार्ट की लीडिंग आपने की हो पढ़ा हो। और अगर आप बूल गए हो तो आपके मन में फिर से वही बाते यादा जाएंगी। आप लोग धाने कहानी का संचेव भावया है कि मोहन एक सीमानत रणगर्ष्ट किसाने और शिभु उसका बेटा है, एक लोता बेटा है जो कि बहुत ही लापरवा है। और बेलों की जोड़ी के सहानी बर खेती करता है मोहन और बेलों की जोड़ी उसकी बड़ी प्यारी है। और उसी के साहानी बेलों की किराय पर चलाकर और खेती करके वह अपना जीव and यापन करता है। एक समय आता है बच्चों कि दो बैल मैंसे एक बैल की मत्ती हो जाती है, जब एक बैल की मत्ती हो जाती है, तो मोहन बहुत असहाय हो जाता है, क्योंकि उसका खर्चे चलना मुश्किल हो जाता है, और उसका जो पुत्र है, शीवु, वह भी लापर वहा है, पिता उसको चाहता वह समझदा आग जा लेकिन उसको किसी काम से मतलब नहीं रहता है और जैसे ही एक वेल की मित्ती हो जाती है दो बेल में से तो बैल गाड़ी किराय से जाना भी बंद हो जाती है तो शीवु और भी ज्यादा सोतनित हो जाता है अब और भी सोतनिता को महसूत करने लगता है वह सोता है कि एक वेल ने इसका और क्या करें एक बैल भी इसको भी बेल दिया जाय तो जादा अच्छा है लेकिन मोहन कहता है कि देखो बेटा बैल हमारा जीवान है जैसे हमारे हाथ पेर है उसी प्रकार से हमारे दोनों बैलों क जोड़ी थी, अगर मालीजी कभी किसी दुर्गटना में हमारा एक हाथ कट जाता है, तो क्या हम तुर्से हाथ को काट देंगे, वह अपने बेटे शीवु को समझाता है, लेकिन शीवु उतना ज्यादा ज्याम नहीं देता है, अपने पिता की बातों पर और निकल जाता है, वह अंतर मन से उस बात को नहीं सूचता है कि उसके पिता को बेलों की जोड़ी से कितना इसने है, कितना प्याद है, एक दिन मोहन अपने पुत्र से कहता है शीवु से कि शीवु आज मुझे किसी काम से जाना है, तुम आज इस बेल को नहला दुलाकर इसकी साथ अगरा ख़ाने को दूब, तो शीवु अपने पिता की बात को अंतुना करके कहता है कि मुझे टाइम नहीं है, मुझे तू कहीं जाना है और निकल जाता है, अब मोहन अपने उस एक बेल को बहुत अच्छे से ले जाता है, नहलाता है, वह जिन और भी ज्यादा उसके मन में उस ब पीट को बड़े प्यार से थपतपाता है, उसको खाना दे कर, और जैसे ही वहां से निकलता है, बाहर और उसे घर के दरवाजी पर किसी की आवाज सुनाई लेती है, और जैसे ही मोहन घर के दरवाजी पर जाकर देखता है, तो वहां पर सेट जौला प्रसाद का आदमी से कहता है कि आपको सेट सहाब ने बुलाया है, तो मोहन कहता है कि अभी तुम्हें थकाओं आओं, मैं फिर आओंगा, तो रामदन कहता है कि आपको इसी समय चलना पड़ेगा, जो कुछ भी कहना है, मालिक से जाकर कहिए, जब मोहन पहुंचता है सेट जौला प्रसाद के स और मोहन को वहीं बठा के रखता है, मोहन लाख गड़ गड़ाता है, अपनी परिशानी बताता है कि मेरा एक बेल मर गया है, अब मेरे पास जीवन है आपन के लिए कोई भी साधन नहीं बच रहा है, मैं ऐसे में आपका रंड कैसे चुकाओंगा, उन उपर से बरसाद भी बादल भी नहीं बरसे हैं, तब ज्वाला परसाद के दिल में बिल्कुल भी रहम नहीं आता है, वो कहता है मुझे तो रंड का लोटा अभी लोटाओ, तब मोहन दुखी मन से वहीं बैठ के रह जाता है, इधर पर शीवू आता है, शीवू एक लापरवाय पुत्र है, ले मोहन का जैसे ही उसको बता जलता है कि सुबह से पिता जी को सेच जो आला परसाद में बुलाया है और अभी तक घर लोटकर नहीं आये, तो वह तुरंत दन दन दनाता हुए एकदम गुस्टे में जाता है, सेच जो आला परसाद के घर पर, वहां जाकर देखता है कि उसकी बड़े दुखी अवस्ता में बैठे हुए हैं, तो शीबु जाकर सेच को तुरंत लगकारता है कि इस तरह ऐसे किया जाता है क्या, तो वैसे शाम तक बठा के रखाये, उन्होंने अन्ने का एक दाना नहीं खाया है, और वह उससे में अपनी पिता को वहां से लेकर आ जात मोहन की हला की इच्छा तो नहीं होती है, लेकिन फिर भी मन मसूस कर अब उसकी सामने की रास्ता नहीं रहता है, तो वै अपनी पुत्र से कहता है कि ठीक है बड़ा, अब इसकी सेवा कोई चारा नहीं है, तो चलो घाट में इसको जाकर बेचाओ, अब जो शीबु जो रहत में जो थोटी जेव होती, इसमें पैसे रख लेता है, लेकिन यहां पर लेखत में, जब आप पार्ट में पार्ट में पुस करने हो, जब आप कहानी को बच्चो आज तो मैने आपको संचेव में, क्योंकि अपने पास इतना समय नहीं होता है, कहानी काफी बड़ी है, और अपने पाड़ी मार्मिक कहानी है, तो इसको आप लोग एक बार घर जाकर, आज क्योंकि मैं जो आपको सलाह जेरी हो, इसको आप अमल करना हो इस कहानी को जाकि घर पर एक पूरा पढ़ना, तो आपको लगेगा कि कितनी कहानी अच्छी है और वास्तों में प्यर्णा दाय अब महाजन से रिंड़ी लेती हैं लेकिन किसान बेंक से रिंड़ी और आपने देखा होगा, कई बार पेपर में आता है कई किसानों ने आत्मत्य कर ली प्रिण के चुकानी पानी से, तो समस्या तो अभी भी वर्क रहा है, उसका रूप परिवर्सित हो गया है, तो चात् अब बार परिवाय इसको दिखाया गया है, पूरी कहानी में जिसे दर से, अपने बैलों से कोई जावे लेना देना नहीं रहता है, के बार बार अपने खाना खाता है, पैसे रुपयों को खर्च करता उड़ाता है, और अपनी पिता की समाई को बड़ी आराम से उड़ाता और उसको बैल का चहरा बार बार अपनी मन में आता है कि जब उसको बेच रहा था तो उसकी भी आखे बराई थी, बने ही वो जानवर था, और आपने देखा होगा, अपने घर में भी जो जानवर होते हैं, उनसे भी अपन को मोह हो जाता है, जैसे ही वो शिभू, जो प्राइज वो जाता है और उसका मन बड़ा दुखी हो जाता है, अंदर से उसको एहसास होता है, कि मतलब भी उसके बैल को कितना अंदर से प्यार करता है, जब उसको छोड़ के आ गया, बेच के आ गया, तो उसकी नहीं आखे भराई, उसको बैल का बार बार चित्र करते होंगे, और शीवु का मन अंदर से बहुत दुखी हो जाता है, वह जब पर हाँ चाता है, उसका मन बड़ा दुखी हो जाता है, उसको एहसास होता है, उसका मन अपनी पिता के ब्रति की बड़ा प्रेम उसकी हिलोरे लेने लगता है, और करुना से भर जाता है, कि मेरी समय कि अत्याचार से जब अपनी पिता को देखता है कि सेट ने उसको कितना परिशान किया कि बिन लोटाओ अभी के अभी लोटाओ और सुगह से शाम ता तब उसके पिता को भूंकर बठा कर रखा फिर उसी परस्थिती वज़र उसको बैल बेचने के लिए आना पड़ा और मजभूजी में उसके पिताने भी उससे कह दिया कि बैल बेचकर आ जाओ और पैसे लेकर अपन रंड को चुपा देंगे लेकिन जब बैल लोटता है बड़ा मालमिक द्रश्य है लेकस्त में बहुत अच्छे से इस बात को उठाया है और जैसे ही बैल बैल बेचकर लोटता तो राष्ते में देखता है कि बहुत सारी लोगंचिता बाद बैट यह बड़ा सुंसान राजता है और 200-300 बात को दो चात्रफ Sansa बहुत में बτέल आद ने चात्रो उसमें नीके ऊपर खाबर Zुमीन रहती। में बहुत सारी लोगंपन बैटे हूंय देखता है उसको बड जमा कर दू। तब समय में आता है शिरू को कि यह तो डाकूं है, तो भाई एकदम से अपनी जेव पर हाच अक लेता है, और उसकी बंदू कि नौप को एकदम से कच के जटक देता है, बोलता है कि यह रुपया में तो मैं नहीं देचाता हूं, चाहे तुम मेरी जान भी ले क्योंकि उसके जमांग में यही बात थी कि मेरी पिता को सेट ने कितना परिशान किया और कितने प्यार से उनने अपने बैल को पाला पोसा और आज उनने इस रुन की वज़ए से उस बैल को बैचना पाट रहा है, तो वह एकदम से अड़ जाता है, और एकदम जोड से चिल चिलाने लगता है और जैसे ही शिवु चिलाता है, विरोध करता है, धक्का देता है डाकू को, तो सारे दो-तीन सो लोग जिन को बंदर बना के डाकू होने रखाता है, उस सब उठके खड़े हो जाते हैं, और सब जोड़ से चिलाने लगते हैं, जब यह इस सिती डाकू द समस्ते हैं कि अब इतने सारे लोगों को हम नहीं समाल पाएंगे और वहाँ से भाग जाते हैं, रुपया वैसा चोड़ कर, और जब शीवु देखता है कि लोटे-पिटे लोगों में एक र्यक्ती, मैं भी है, शेव जोड़ा कसाथ, जिसको भी डाकू ने डूट लिया था अब कि वाल एक धोसी में खड़ा हुआ है, जैसे ही शीवु देखता है, तो वैं शीवु से आके पूछता है शेव जोड़ा कसाथ, अरे शीवु तुमने इतने सारे लोगों को कैसे एकदम से एकदम से तुमने विरूद कर दिया, और सारे लोग जय जय जयतार करने लगत देखो, सिषय शीवु की सबीया है और याँ दं技 जय जबे गा, यहां पर एक व्यांग बताया दिया है कि शीवु ने ढार्कु से अपने रूपय को बचा लिया लेकिन गोर महाजन से अपने रूपय को नहीं बचा पकwar %. यहां पर छात्रो लेखत ने ग्रामिल परवीश की जीवन का बहुत अच्छा चित्रन किया है और इस कहानी से यह बताया है कि रिल रेस्टे किसान की क्या परिशानी होती है और अगर बरसात नहीं होती है तो किसानों को कितनी परिशानी होती है इस बात का लेखत ने बहुत से बढ़नन किया है तो चात्रो मुझे लग रहा है कि आपको कहाणी तो अच्छे से समझ में आ गई होगी और जो पाट्र परिच आए वो भी आपको समझ में आ करा को only पाट्र या कहानी जब हम पढ़ते हैं चात्रों तो उसमें सबसे वड़ी बात हमें यह है कि प्रश्न प तो आप लोगों को बच्चों कोई भी बाट जवाब पड़ते हैं तो सर्व पसम आपको लेखक के बारे में जैसे मैंने आपको अभी जानकाली दी थी कि बैल की विक्री के लेखक स्री अराम चर्ण गुप्त हैं और प्रेम जंद गाणी दर्शन का इनके उपर बहुत अच्छा प्रभाव है और प्राश्टी है कभी मैं जिश्रण गुप्ते के क्यूंख है भाई है तो उनका भी प्रभाव इनकी काव्य में और इनके कहानी परिलक्षित होता है, तो बेल की बिगवी कहानी को मैंने संचेप में आपको समझाया, और मुझे लगता है आप लोगों को अच्छे से आपने इसका आनंद लिया होगा, अब इसके साथ में छात्रों में आपको इस पाड से संबंदे, इस कहानी से संबंदे, जो केंद्रिय इस कहानी का, शीवु मतलब शुरू में जो बताए गया है कि पिता इसने तो बहुत करता है, वह शीवु को सुधारना भी चारता है, लेकिं शीवु सुधारता नहीं है, वो सोचता तब अच्छे से सुच चल रहा है, सारी जास्ती बढ़िया चल रही है, पिता कमा रहे है अपने आराम से आके मोद मस्ती की खानक आया और निकल गया और जो पैसा मिला उसको बढ़ा दिया, आराम से फोटेंचन नहीं, लेकिं यहां पर एक मोड पर जब उसके पिता को सहोकार बुलाता है और उसको प्रताड़ित करता है, तब शीवु के जहत्र में एकदम से जब अभाव आता है, जब कोई समझ्या आती है, तब ही उससे निदान के लिए व्यक्ति के अंदर परिवतन आता है, वास्तित्ता का एहसास उसको होता है, तो यहां पर शीवु एक एंदी चाहित रहे, जिसमें जो बदलाव आता है, और मनु भाव जो उसके बदलते हैं, उस तहानी से हमें भी सीखना चाहिए, कि हमारे माता-पिता और हमारे भुजुद, जो हमारे लिए करते हैं, बच्चों त्याग करते हैं, वो शायद इस उम्र में समझ में नहीं आता है, लेकिन आपी चलके हमें अवश्य समझ में आता है, भले आधुनिक संसादन आज कल लेकिन फिर भी आज के जमाली में भी हमें माता-पिता हमारे जो हमारे लिए करते हैं, हमारे बड़े लोग हमारे लिए जो करते हैं, उन सब का हमें सम्मान करना चाहिए, और उनको कोई परिशानी होती है तो उसमें हमें सहयोग देना चाहिए, जैसे कि शिवु ने दिया, बेसे बिलकुल लापर वाया था बच्चा, कोई उसको चिंता नहीं जैती थी, लेकिन जैसे ही उसके पिता के उबर परिशानी आई, तो एकदम उसके सभाव में बदलावाया, तो इस प्रकार से हमारे अंदर भी करोना की भावना एकदम से व्याप्त होती है, और बच्चों को लाइबेरी में, या क्यूंकि आजकल टीवी और संचार के साधन जादा बढ़ गया, उसे बच्चों की पढ़ने की छमता बहुत कम हो गई है, आप देखेंगे बच्चों, जब मैं पढ़ती थी बच्पन में, उस समय हम लोग, मतलब मुझे तो बहुत जादा शौक था आपको यह सलाय भी दूए कि आप लोग भी और जब भी आपको समय मिलता है, आप लोग अच्छे-ची कहानियों का अध्यन करें, खास्तों से प्रेम चंद और आटकी की अपनने सिया राम शर्ण गुक्ति जी की बेल की विक्री इस कहानी का अध्यन किया है, तो इनकी भी क कहानी आप लोग जो भी आपको लाइदेर में मिले या कभी आप उस तक मिले जाते हैं तो ज़रूर खरी दे बच्चों, तो आपनी घर में एक रत्रित करें अच्छी कुस्तों को, अच्छे सहित्य से हमारे मन अच्छा होता है, हमारे विचार अच्छे होती है, और जब हम हमारा मन अच्छा होगा, तो हमारा तन भी अच्छा होगा, हमारे विचार अच्छे होगी, तो जीवन में आगे बढ़ेंगे, तो आपनों भी अच्छी कहानियों को पढ़ें इस कहानी का जो खास पात्र है शीवू, प्रतिकूल पढ़े सेतियां, चेतना वान इवक्कुर संवेदन शीजी नहीं बनाती, बल्कि उसे कर्टवे बोश से भी अनुप्रानेत कर देती हैं, शीवू के अंदर कर्टवे की भावना भी आ गई, जैसे ही उसके पिता को कष्ट दिया महाजन में, तब उसके दिमाग में एकदम से कि पिता सुगर से शाम तर भूका वेठा है, और बेल की विक्री करने के बाद बेल से अलब होने की पीरा से वा पिगल जाता है, और उसक से दूर हो जाती है, तब हम उसके बारे में एहसास होता है, प्रिया केंद्रिय भाव है, इसको आफ्रों मोट कर सकते हैं, और इस पात्रे के द्वारा, लेखत में, लेखत में जो ग्रामी जीवन में महाजनों का जुल्म होता है, उसको भी बताया है अच्छे से, और यह भ प्रतिरोद नहीं करता, तो सारे लोग अपना सारा सोना चाहनी छोड़कर, मनुवे अज्यानिक प्रभाव भी आए कहानी बहुत अच्छे से प्रसुद करती है, और एक अकेला व्यक्ति रभ सहास कर लेता है, तो उसने उतने बड़े दांपों को जिन से 200-300 की भीड एंट अच्छे से प्रसुद करना चाहिए, इस साहथ उस कहानी से हमें मिलता है कि इस व्यक्ति में अगर एक व्यक्ति भी प्रतिरोद करता है गलत बात का, तो उसके साथ में बहुत सारे लोग आजाती है, और यह शीगु का प्रयाद है, मैं काफी प्रशर्द दिये. संगेठन के माध्यम से जो अन्याय का साहत्यक प्रतिरोद हैं वह इस कहानी के उद्दे ओदेश में नहेत है. कहानी के अंत में जो व्याम ने बताया है बच्चों उसको भी आप लोग नोट करें कि इस व्याम में बताया है कि जो शीबू है वह दापू को कितना लोग भयावर समझ से हैं कि डापू से कोई चीछ छीन पाना वड़ा मुश्किल है लेकिन शीबू ने डापू से तो अपन प्रस्तूति की गई है और प्रेमचंद से भी यह बहुत प्रभावित रहे सिया रामशान गुप्ति जी तो प्रेमचंद की कथा परंपरा से ही यह जुबीवी कहानी है और यह कहानी इसलिए भी काफी महत्पून है और साहुकार की घ्रजाहिंता और विपन्य किसान की दैनीता की माध्यम से सामाजिक वैशम में को भी यह कहानी व्यक्ति करती है और इसमें साहुकार और किसान की बीच के जो अंतर को बताया गया है उसको भी बताया गया है हाला कि आज कर लूप बदल गया है बच्चो ले कितने किसान अभी भी, अभी 2-3 साल पहले से पेपर में कितनी बार आता है कि आत्मत्य कर लेते हैं, तो इसके बारे में भी सरकार को सोचना चाहिए और किसानों की इस दश्या के लिए, सुधारने के लिए प्रहतने करना चाहिए, कि खेती ही हमारा जीवन है, अगर अन्न की उपजाओ नहीं होगी, आपने देखे होगा खेती दीरे दीरे, आइसकल जो ग्रामीन लोग हैं भी सब शेहर में आना चाहते हैं, क्योंकि सब शेहर की चकाचोन से धमित हैं, लेकिन जो हमारे देश की सुन्दता है, वह ग्रामीन जीवन में ही निवास करती है, और अगर खेती नहीं होगी, तो अन्न कहां से उपजाओ होगा, और अन्न नहीं होगा, तो इंसान खाएगा क्या, तो खेती कीई भी उखनी प्रात्मिक्ता है जितनी की पढ़ाई लिखाई की. अर्थार के समाज में हर कारे का उतना ही मातु है, तो किसानों की जो समस्या है, इसको भी सरकार ध्यान दे ही रही है. हमारे मानने मुख्वंति जी तो किसानों के फिवर में बहुत सारी योजनाय उन्होंने शुरू की है, और आगे भी किसानों की इस समस्या को ध्यान में रखते हुए सरकार को नियम बनाना चाहिए, क्योंकि महाजन का इस्तान आप बैंकी ने ले लिया है, लौन तो किसानों को लेने पढ़ता है जब बारिश नहीं होती है, और करज में डूब जाता है, तो इस स्थितिकों उबारने के लिए सरकार को भी प्रयास करना चाहिए. चाहिए, इस कहानी को पढ़ने के बार में, आज कहानी का संचेप में आपको बता दिया है, मैंने इसके बार में लेखत परिचे, लेखत परिचे भी आपको प्रिष्ण पत्र का प्रमु कंग है, और पांच नमबर का लेखत परिचे दो आती हैं, जिनमें से एक आपको लि पूछी जाती है चात्रों, भाषा शेली और साहते में स्थान, तो यहां पर मैं आपको एक के साथ तर दो लेकों के बारे में बता रही हूँ, जैसे सिया रमचन गुट्य जी वह प्रेमचन जी, दोनों की ग्रामी परवेश में लिखी हुए कहानिया काफी सपन हुए हुए और इनकी जो भाषा है वह सरल और सहज है, तो एक साथ आप रचना है दोनों की लिख लीजिएगा, और साथ साथ इनकी जो भाषा शेली है वह भी लगवग एक समान है, जैसे गुट्य जी की भाषा भी सरल, सुवस्पष्ट और आम जनता की समझ में आने वाली है, बीच जो साहत है पर बहुत ही अच्छा इनोंने लिखा है और ऐसी शेली में लिखा है जो आम जनता की करीब है और आम जनता की मुद्धों को उठाता है, आम जीवन की समीव है और ऐसी समझाओं को इनोंने इसमें उठाया है, जो वाके में हमारे आसपास याप्त हैं, तो तो आप एकत्रित करें और इनकी कहानिया पड़ें यह आपको जीवन में बहुत आगे बढ़ने की प्रेणा भी देंगी और आपके ज्ञान को भी बढ़ाएंगी और गुप्ती जी की भाशा भी सरल है, सुवस्पर्ष्ट है, परिश्प्रत है और मुहारों का इनों ने भी बहुत अच्छा प्योग किया है, इसी प्रकार से प्रेमचंद जी ने भी, तो यहां पर मैंने आपको एक साथ दो लेखकों की बारे में बता दिया है, क्योंकि लेखक परिश्या में आपको भाशा शेली, दो रचनाय और सहायते में इस्थान पूछा जाता है लेखक में, तो एक साथ आपके बस दो रचनाय आप प्रेमचंद जी की जैसे गवन है उनकी उपरन्याद, इदगार कहानी उनकी तो दो रचनाय उनकी आप तयार कर लिजेगा, और इस प्रकार से आपके दो लेखके साथ तयार हुगा है, इसको आज आप लोग घर पर जाकर भी तयार कर लिजे बच्चों, तो आपका यह पूरा पार्ट कहानी का तयार हुजाएगा, अब चुकि कहानी आपको मैंने संचेप में समझाई, इसके साथ साथ आपको आप पात्री भी याद हो गएंगे, और अब आप लोग को इससे संबंधित, जो अती लग उत्तरी प्रेश्न निकल के आ रहे हैं, वो आपको, मुझे लगता है कि आप बन जाएंगे, अगर आगे आपसे कांटेक्ट होगा तो मैं आपसे पूछूँगी, तयार करके रहे हैं, आप लोग जैसे अती लग उत्तरी जो प्रेश्न हैं वो निकल के आ रहे हैं, कि खेतों के पोदे असमा य करता सकता है, और डाफू कितने थे हैं, डाफू पास थे, किसान के हाथ पर किसी कहा गया है, तो किसान के हाथ पर उसके दो बैल होते हैं, शिवु अपना बैल बैशने कहा जाता है, हाथ में जाता है, मोहन रामधन के साथ कहां पहुचा, तो मोहन रामधन के साथ कहां तो खेतों महाजनों की तो खोड़ी रहती है, और किसान जोबडी में रहता है, और सबसे जादर मैंनत किसान करता है, तो इस तरह से यह चोटे प्रष्ण निकल के आ रहे हैं छात्रों, इन में आपकी नंबर बहुत अच्छे दुड़ आते है, प्रष्ण पत्र के बाले में में आपको राय जोंगी, कि आप पूरा परशन पत्र हल करके आएं, और सबसे पहले परशन पत्र जब आपको मिले तो दो बार पढ़ें, और एक नंबर के प्रशन पीजू है, इनमें भी आप उत्तर, जैसे खेतों के पौदे असमाही क्यों मुर्जा जाते हैं, खेतों के प बच्चों के आप पूरे पाठ को, खास्तों से हिंदी के उपर चात्र सूर्शयाने पास तो हो जाएगे, मात्र भाशा हिंदी, लेकिन चात्रों ऐसा नहीं है, जब आप हर विशय में, और चुकि अपनी मात्र भाशा है, गाष्ट भाशा हिंदी, इसे हमें और आगे ले तो इसमें कम से कम आप लोगों को 80-90 के बीच में नंबर तो आना ही चाहिए, तो इसके लिए आप पूरे पार्ट गर्दे के पढ़ेंगे, तो आपको क्या रहे हैं, जब बीच विच में से कोश्टन निकाल के दे देते हैं, नेकि यह होता है, जितने मैंने आपको अभी जान से नहीं पड़ी है, तो फिर आप प्रश्न का उत्तर में अटर जाएंगे, और आपको एक नंबर कट हो जाएगा, और एक नंबर भी अपने प्रश्न पत्र में बहुत महत्पूर इस्थान रखता है, बच्चों, जब यह सोच कर हम पढ़ाई करेंगे, कि एक नंबर अब हमारे लिए उतना ही मात्पूर जितना पांच नंबर का प्रश्न, तब ही हम महरेत में आ सकते हैं, तो आपनों को भी यही शुका मने देती हूं कि सभी के नंबर बहुत अच्छे आए, इसके पश्चा अच्छा तो, अब इस कहानी से जो प्रमुक प्रश्न निकल के कता करें हैं, जैसे तीन नंबर और पांच नंबर वान जो प्रश्न हैं, कि मोहं जो पिता था मात्र पिता की जिन्ता क्या होती है बच्चो, आज आपके पापा के बारे में वतावडीक, उनोंने मुझे बराबरी से बढ़ाया, हर चीज के लिए, अगर मुझे किसी भी किताब की जरूरत होती थी, तो अगर हमारे शेहर मनी है, तो वो बाहर से बुला के देते थे और पुरा सहयोग किया, आज, चुकि वो मेरे बीच में नहीं है, लेकिर उनी की वज़े से मातर पिता के सहयोग की वज़े से ही मैं आज इस तिदी में पहुची हूँ, तो मैं आप लोगों को भी यह कहना चाहूंगी, कि चात्रों, मातर पिता, आप भारत के भविश्य हैं, इस्टूडेंट, विद्यार्थी जीवन में आप लोग जू है हमारे भारत देश के भविश्य हैं, और मैं यही जाहूंगी, कि जैसे मोहन अपने बेटे शीवू के बारे में चाहता था, क्यों चिंतित रहता था हूँ, क्योंकि उसका बेटा लापर वहा था, उसको किसी चीज से मतलब नी जाता था, केवल भास खाने खाने आता था और और हमारे जो कारी है, जो हमारे खेती का कारी है, जो भी जिसका कारी होता है, उसको आगे बढ़ाएं और अपने जीवन में एक सफल किसान बने, मोहन के मन में यही इच्छा थी, इसलिए बहुत बदा उत्तर लिखने की ज़रूरत नहीं है, बच्चों, मैं आपको एक सवा आप प्रश्न का उत्तर इस तरह से लेखें, कि रट्य रटाय में लेखें, अपनी भाषा में आप लेखें, अपनी शब्द भंडार को बनाएं, ताकि आप जो प्रश्न का उत्तर लेख रहे हैं, उसका उत्तर इसपर्ष्ट हो, उत्तर दिवर रही नहीं कि आपने एक पेज लेकिन जो प्रश्म पूचा गया है वर उस लक्ष से आप भट गया है तो हमेशा सटीग और सरल भार्षा में लेखें अपनी भार्षा में लेखें आपने कहानी सुनी कहानी पढ़ी भी ग्लास में आपके टीचर ने भी आपको एक बार तो समझा चुके होंगे और नहीं मोहन शीगु के विशय में क्यों चिन्तिक था इसका उत्तर मैंने आपको बता दिया यह दीर गुट करी में आपको आ सकता है तीन अंक में और कभी-कभी पांच और चार अंक में भी आ सकता है बच्चों तो आपको इस प्रश्म के उत्तर में कोई दिक्कत नहीं आएगी य प्रतिकार का मतलब होगा विरोड किस प्रतार किया तो आप लोग को यह समझ में आ गया होगा कहानी से लेकिन फिर भी मैं आपको संचेप में बता देती हूँ कि साहर के साथ शीबु ने अगल वह डर जाता तो उसका रुपया भी छिन जाता वह अपना रिल भी नहीं चुका लेकि शीबु ने क्योंकि लाप और वहाँ बच्चे से उसको अपने कर्टाविका बोद्र हो लिया था कि मेरे उसके दिमाग में बसकी पिता का बहल को सामने आ रहा था कि बैल को जब हमने दूसरे व्यक्ति को दिया क्योंकि वहले बस जानवर था लेकिन उसकी आंखों प पाल को उसकर बढ़ा किया तो कितना वह इसको प्यार करते होंगे फिर उसको यह दुख हुआ कि अगर मैं समझ दालू का तो आज इस बैल को मुझे बेशना नहीं पड़ता तो फिर उसको लगा कि मुझे इस रिंड को चुपाना है और अपने पिता को रिंड मुक्त किसान कि देखना है इसलिए उसके अंदर से चुकि उसके अंदर करते बहावना जागरत हो गई थी तो उसके अंदर से एकड़म सहात आया और इस बात पर चल रहा कि आपत्ती को देखके घवराना नहीं चाहिए वेपत्ती के समय अगर व्यति ने साहत कर लिया तो साहत जैसे ही जोर से चलाता है डापु के लिए उसकी बंदुक को एकड़म से जटका देता है तो जो सारे ग्रामुन दवे डरे हुए बैटे से उनके अंदर भी सहात चाहत हो जाता है और जब एक से अनेक लोग हो जाते हैं तो सब मिलकर डापु के व्रोद में एकड़म से चलाना लग इसको आप 4-5 लाइन में उसको देस सकते हैं चातरो है traisola . इसके भश्यात में परशन निकलके आरहा है इसमें कि बैल को बेशने के बार में शीबु की मान से किस्थिति कभर्णल कीजिए। तो यह मैने आपको बताया है चातरो कि बैल को बैशने के बार में जब हैं लोट उस इस्तिती ते उसको एगदम से अपने पिता का चेहरा आंकों में बार बार घूनता है कि किस तरह सेथ जालर मसाः ने पूरे सुगय से लेकर शाम तक उनको बठा के रखा और एक तरह उसको बैल का दिमाग मुझे तरह आता है कि कितना वर मुझे प्यार करता था वर तो मे मेरी में शुरू में ही समझदार हो जाता तो आज मुझे है बेल भी बेचना बढ़ता है और करोना से उसका मन भर जाता है अपनी पिता के लिए उसका मन करोना से भर जाता है कि मेरी पिता मुझे कितना प्यार करते हैं कितना चाहते हैं लेकि मैंने उनका बिल्कुल ध्यान और फिर भैश समझदार इंसान बनके निकल कर आता है और उसके मन में अपने पिता के लिए और अपने बैल के लिए बहुत ही प्रेम का अंभाव करने लगता है, उसको समझ में आ जाता है कि वहें मेरी कितने करीब थे, करीब हैं पिता भी और बैल जिसको मैंने बैश दिया वहें मेरे कितने करीब था, फिर उसको एहसास होता है कि आठ जिस चीज को मैं अपने से दूर करके आया हूं, वहें मेरे कितने करीब थी, उसको भी एहसास नहीं है कि मैं उसको इतना प्यार करता हूं, जब लेकिन उसको बेचने के बाद आता है, लोटता है, तो फिर उसके क क्योंकि उसके मन में हैसास हो जाता है कि उसका हमारे जिवन में कितना एहम इस्थान था भले वह एक जानवर था लेकिन वह उसके भाई के समान था उसको महसूस हो जाता है और उसको अपनी सारी गलतियों का हैसास हो जाता है और वह फिर घर की तरफ लोगता है तो इसमें इसी बात को बताया गया है कि इंसान की परिस्थिती के द्वारा ही अपनी वास्तिती को समझ में आती है, जब उसके उपर विपत्ती आती है, तब उसको एहसास होता है कि जो लोग उसके करीब हैं, वह उसको कितना प्यार करते हैं, और उन से वह कितना दूर था, जाट जाती हैं अपनी पिता की परती अपनी वेल की परती और फिर अपनी घर की तरफ लोगता है एक समस्थार पुत्र बन जाता है जात रोक कहानी के बार में अब आपको संदर्व परोसंत है व्याज्या इस कहानी का आज मैंने आपको पून रूप से संचेक में बता भी दिया OH जिव लगूत करिए दिल-इदु करिए प्रशने से निकल कि आ रहा कि वह भी आको समझाए, ओर एक प्रशन आपको संदर व पृशंध में एक्षा करना होती है। तो छाथ भो आपको किसीभी पार्ट में से गढदे के पार्ड में से कुछ दीर लाइन यह दे भी जा सकती है जैसाast in this part में से एक बहुत ही सुंदर 3-4 लाइन का प्रसंद में आपको दे रहे हुँ तो इसको आप लोग पढ़ने, आपको दिखाएगी रहा हूँ, इश्वर ने उसकी सचन्ने विचुरन के पथ में एक सुविदा और कर रखी थी, घरवालों के साथ उसका वही संबंध जान पढ़ता था, जो खेती के साथ उन बादनों का होता है, जिनके दस्चन ही नहीं हो इसमें शीवु के लापरवाय सभाव को बताया गया है, तो सबसे पहले चात्रों आपके दिमाग में, कोई भी संबंध प्रसंगी साथ व्याक्षा के लिए आपको अगर जद्यान शाता है, तो उसको पढ़के आपके दिमाग में तुरंट आ जाने चाहिए कि यह किस पार में आती हूं, मैं हमेशा बताती हूं, कि छात्रों हर पार्ट के लेखक का नाम आप अविशे ध्यान में रखें, क्योंकि पूरा पार्ट जुड़ा हुए रहता है, जैसे आपको संदर्व प्रसंग साथ व्याक्षा आती है, तो उसमें संदर्व में आपको यही लिखना पड़ता है, यह जो गद्यान छे है, वह किस पार्ट से लिखा लिया गया है, इसके लेखकों ने, तो इसके संदर्व में आप लोग लिखेंगे, कि यह जो गद्यान छे है, वह बैल की विक्री कहामी से लिया गया है, हमारी पार्ट पुस्तक में, और इसके लेखक सिया र अब ही आप से प्रश्न पूछे जाएंगे तो इसमें शीबु के स्वच्छन्द विच्रंद के बारें बताया है कि वैसे ही वह लापरवार रहता है जब एक वैल मर जाता है उसका तुम्हें और स्वतन्त हो जाता है और उसी समय पर आता है जब उसको जरूरत होती है पैस्टों की या भोजन की और बागी समय आराम से भूलता रहता है तो इस गध्यांश में लेकत ने यहीं बताया है कि जब इसमें मोहन का जो बेटा है लापरवार रहता है और उसी समय पर घर आता है जब उसको जरूरत होती है जिस प्रकार से बादल जब आरिश को जरूरत होती तब बरस्ती नहीं है तो खेती जब सूउक जाती है उसकी बार में बेच समय बारिष होती है उसी का उधारन उसी की तुनला मोहन के बेटे से की गई है कि जब बिन मौसम बढ़सात हो जाती है तो वह फजल को तभा कर देती है उसी प्रकाय से शीवु भी ऐसा रहता है कि जब आता है तो घर का रुपया पैसा भी लेते चला जाता है और घर के घर की कामों में उसका कोई सहयो नहीं रहता है इस प्रसंग हुने यहीं बताया है चात्रू संदर प्रसंग सही जब व्याख्या करने आती है तो आपको इसमें विशीष का लिखना आवश्यक रहता है अगर आप विशीष लिखते हैं तो आपकी रशन पत्र को जाचने वाली उत्तरबुस्तिका को जाचने वाले की वर्भी इंप्रेशन अच्छा पढ़ता ह है और इसका एक अंक भी होता है तो इस प्रसंग में आपको मोहन के जवान बेटे की नाका रहोने की बारे में बताया गया है इसकी भाशा सरल है सहज है और शैली व्यांजात्मक है इसमें बिन बारिश बिन मौसम जब बरसात होती है जो फसल को तभा करती उससे तुलना मो अब एक कहानी से जो प्रमुख इसका पार्ट है संदर्प्रप्रसंग से व्याथ्या में ये वाला भी कई बार आपको आया है शायर 2013 में भी ये चात्रो आया है तो इसको आपनों जहान से देख ले मनुष्य अपने आपके विशह में जितना अग्यानी है कदाति उतना और किसी में विशह में नहीं है या जो कज्यान्ष है इसमें बताये गया है कि महन का बेटा शीवु रौज घर आता है रोज बेल को देखा है पिता उसका सारा काम करके रखता है और बजन करहिकर के लिए आता है रुपे पैसों की जरूस होती घब आता है लेकिन उसे को एम मत तुरंद मरा करके निकल जाता है, कैना मुझे टाइमि ए, यह कहीं और जाना है। लेकिन जब वह आखिर में वेज कर लोडता है, तब उससे बार-बार अपने वेज की सूरत यार आती है। और उसको लगता है कि मानो कि जब उसने बैल को दूसरे के हाथों में सौपा, तो देखता है कि उसकी भी आखों में आसु आ गयते और उदास हो गया था. तो जैसी वर बैल को भेज़ के आता है, इस गज्यांज में बताया है कि जैसी वर बैल का विचार अपने दिमाग से अटाता है, तो उसको अपने पिता का मुर्जाया हुए चेहरा सामने आ जाता है, जो सिर्फ ज्वाला पसाथ के सामने दुखी भी नीम बैठा हुआ था, त तो इस गज्यांज में बताया गया है कि मनुष्य जो होता है, जो उसके आसपार रहता है, जैसे कि मैं आपको इक उधार में रहना चाहूंगी, अभी आज आते आते में सुन रही थी, कोई तीवी में कारेक्रम चल रहा था, तो उसमें वक्त के मुपर से कुछ बात हो रही कि उनका क्या महात्म है उनके जीवन में, लेकिन अगर उन लोगों में से, या उस व्यक्ति में से, या उन चीजों में से कोई चीज दूर हो जाती है, अगर मालीजे गर में से कुछ सामन को चुरा ले जाता है तो तो उस सामन की बहुत या रहाती है, क्या रहा है वो हमारे कि उनका उसकी जीवन में क्या महत्म है, इसमेंnovU के दूरे बताये गया है, कि शीखु पूरे जीवन में आराम से भून का फ्रिटा रहता था।Into न अपने बैवल मतलब थाये, न आपने घर के साजु सामान letatianteanteanteanteanteanteца। बाद में उसके अंदर इद्जम से परिवर्ता में आता है अर्थार व्यक्ति के अंदर जैसे ही वास्वित्या का भोल होता है तो उसके अंदर कष्ट्यवे की भावना भी जाजरत हो जाती है और अपने पिता के प्रती उसके मन में सम्मान और प्यार भी उमणाता है यह इसक बताया गया है। और इसमें भी संदर्म में छात्रों आपको यही लिखना है, मेशा पूरुवात रहेगा, कि यहां बैल की विक्री से लिया गया है, इसके लेख सिया रामशानगुथे हैं, और यहां पर प्रसंद में आपको इन इस गद्यांच में जो प्रमुख बात समझा इसके बारे में बताना है। तो प्रसंद में आपको छोटे रूप में लिखना है कि बैल को बेशने के बाद शीभू के रिदर में जगने वाले भावों का बढ़न इसमें किया गया है। व्याथ है मैं आपको इसको समझाने हैं, जो मैंने आपको दो तीन बारा भी समझा तो मुझे उमीद है कि आप लोग इसको आसानी से लिख लेंगे। अब इसमें भी विशेश यू निकलके आ रहा है कि व्यक्ति को समय आने पर ही अपनी वास्विक्ता का समय होता है और उसके आज पर जो चीजे होती हैं, जो व्यक्ति होती हैं, जब उनके बारे में उसको अस्त्री वास्विक्ता का ग्यान होता है तब उनके महत्र के वाहे में भी उसको पता चलता है, तो व्यक्ति को अपनी वास्विक्ता का बोच समय पर होता है, और ऐसा ही व्यक्ति समझदार माने जाएगा भले ही, शुरू में शीबु के जो चरित्र है बड़ा लापनभाय पताया लेकिन कहानी के अंत वोते होते उसको एक समझदार और करतावय परायन पुत्रे के रूप में लेखत ने बताया है और बड़ा ही मालमी चित्रन किया है। इस कहानी से हमें यही पता चलता है कि समय आने पर अगर व्यक्ति के मन में करतावय का बोध हो जाता है तो वह व्यक्ति ही सही है। अगर समय आने पर अपनी भूल को सुधार लिया तो वह व्यक्ति भी एक अच्छा इंसान बन सकता है जीवन में आगी चलके। इस गर्द्यांज की भाषा भी सरल और सुबोधे विशेश में आपको लिख करते हैं. चात्रों, आज बेल की विक्री कहानी तो आप लोगों उने समझ दी और अच्छे से आपको मुझे लगता है, पूरा पार्ट मेंने तैयार करवा दिया, इस कहानी का आपके सारे प्रशनोत्तर, संदर प्रसंग साइथ व्याख्या और शायद थोड़ा तर समय बचा हुआ है, तो आपके ही पार्ट में परिक्षय कहानी जो है प्रेमचंद की उसको मैं संचे में बता देती हूं, कि यह कहानी जो है देवगार रियासत के दीवान पत्य उम्मीद्वार की चैन पत्रिया से संब्धित है, देवगार के रियासत के जो दीवान थे सुजान सिंग, उनकी उम्र हो गई थी, वह जब बुड़े हो गए तो उन्होंने राजा से जाकर बोला कि आप मुझे इस पत्र से मुक्त कर दें, क्योंकि सुजान सिंग परिक्षय कहानी है, इसका सीर्षा के इसके लेशात मुनशी प्रेमचंद है, तो इसमें जो है प्रेमचंद जी ने बहुत ही अच्छा, जैसे भी स्यरामचंद गुट्त जी ने बेल की बिक्री कहानी में बहुत इमान में पढ़ना कि ऐसी प्रेकार से इसमें यूनोंने देवगाद रियासत में दीवान के पत्र चयन की प्रक्रिया उसको बहुत अच् तो बहे इस बारे में पूरे में जैसे कि अपने पने पफर में किसी भी पद के लिए विज्यापन निकलता है चाट को उसी प्रकार से उनों भी अपने सारे गवह में आजपार थे जयासत में धिनोरा पिटवा दिया. उसमें जिलो रपटवाए जाता है ता राजा के राजी में, कि देवगण में दीवान के पत के लिए किसी योग उमीद्वार सी अगुवत है, और जो भी इस योग है, वह सब आके संपर करें, तो दीवान क्या करते हैं, कि उन सभी के ठहराने की बहुत उचिती ववस्ता करत हैं, एक साथ सब को रुकाया जाता है, जितने भी दीवान पत के उम्मीद्वार आते हैं, और सब को बाराम से रहते हैं, और सारे लोग जो हैं, जितने भी इस पत के लिए दावेदार बनके आते हैं, वो सब किसी ना किसी तरह से दीवान सुजान सीं को रिजाने की पोशि सारे लोग उसमें जितने भी दावेदार रहते हैं उस सब तो मस्ती से खेलते हैं हांकी की का खेल होता है और गाउं तो देखेले तो दे pasti और में तो aka आपने शाम map यह हो किसान रहता है वह सब को आवाल लगाता है , कि मेरी बेल-गारी तु निकल वाने में móदत करvenue कि कोई ही जुबि निकल नीकों के लिए लेकर लेकिन एक ख्ळाडकर भी सामिंत गता है वह आगे आता है और वह फिसान की बेल गाडी को निकलने में मदद करवाता है और महां कहता है, वह खिषान की थुआ सा आप आगे नटका लगाईये, और पीछे दवए धका देता है तो इस प्रकार से जब जैसे ही वह बैलगाडी निकलके बाहर आजाती है तब उस समय यदो देखता है बशिलाड़ी तो उसको कुछ-कुछ लगता है कि इनकी इस इस्किसान की शवतल दीवान सुजान से मिल रही है तो भाब में, सुजान से बुस को कैते हैं, कि दीवान पत्की आपको बढाई हो। और अंतिमीं जब घुषन है, और दीवान पत्की दाविदार व्यक्ति की, तो वह उसी को दीवान पत्के लिए न्यूब्त करती हैं, क्योंकि उसी में यह योगजता थी, जिसमें दया होगी, मानवता होगी, वह ही वेक्ति दिवान पर्क ही योग है. अगर जिसके अंदर मानवता नहीं है, तो वह किसी का क्या ध्यान द्यान रखेगा? तो इस कहाणी में भी परिक्षा पक्राइन इसलिए इसका सीरशक सार्था होता है छात्रो क्योंकि परिक्षा लिए और पुनागे उस साहता है आज उतना ही उपयोगी को ऐसे आगे चल शुदा के लिए प्रतीयोगी परिक्षा है都 inex smoke तो उसमें आपको लेखे चलहीं, रुटर्वीव में डिया जाते हैं, जो चात्र अच्छे से रिप्रेजेंस करते हैं, वाध चात्रों का चैणुगा लेकिन इंटर्वीव में धो को स्षा गरज सेडन करते हैं अच्छी कहानियों को पढ़ें और उनको अपनी जीवन में उतारने की कोशिट करें। इसमें से जो है समय जीवन में अच्छी के तो अधी लगवत्तुरीय प्रशने इसमें से जो निकल के आ रहे हैं छात्रों जैसे सुजान से कौन से देश प्रशन पत्रों में विक्यापन क्यों निकाला गया। इस तरह से रियासर देवगण में आई उनमी जवारों में से कौन-कौन से खेलने की योजना बनाई। हिसान की गाड़ी कहां फख देए थी। आज क्योंकि चात्रों अप समय अपना समाप्त होने वाला है तो आज यहीं पर मैं अपने पाठ को समाप्त करती हूँ। और आशा है कि आपको आज का पाठ अच्छे समझ में आया होगा। गर पर जाकर आप लोग अच्छी तैयारी करें और जो जो बाते मैंने आपको बताई हैं उनको अपनी बढ़ाई के उसमें शामिल करें और दिन चरिया बनाकर पढ़ाई करें और परिश्या के लिए आपको शुप कामना है धन्यवाद।